नमस्कार, स्वागत है आपका the India top में। मैं हूं आपके साथ अनुष्का श्रीवास्तव। bihar में अपराधियों के हौसले काफ़ी बुलंद हो चुके हैं। आलम यह है कि अब आम लोग तो दूर, अपराधियों ने अब बड़े पुलिस अफसरों को अपना निशाना बनाना शुरू कर दिया है। ताज़ा मामला साइबर अपराध से जुड़ा है। आपको बता दें कि इस बार अपराधियों ने एसपी के नाम पर एक व्यक्ति से 20,000 रुपये की ठगी की है। इस मामले के संज्ञान में आने के बाद से पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया है। इस मामले में केस दर्ज कर लिया गया है और एसपी ने बहुत ही गहनता से जांच करने के निर्देश दिए हैं। दरअसल एक मोबाइल नंबर से एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया जिसमें औरंगाबाद के एसपी कांतेश कुमार मिश्र की तस्वीर लगाई गई थी और लोगों को एक लिंक भेजकर उनसे पैसे की मांग की गई और फिर उनसे ओटीपी मांगा गया। इसी संबंध में एक व्यक्ति के अकाउंट से करीब 20,000 रुपये की ठगी कर ली गई है। पूरे मामले के संज्ञान में आने के बाद से लोग इसकी जांच करने में पुलिस अभी जुट गई है। इसकी सूचना पुलिस को हुई, जिसके बाद एसआई गुफरान अली के बयान पर नगर थाना में मुकदमा दर्ज किया गया। इस संबंध में एसपी कांतेश कुमार मिश्र ने बताया कि उनके संज्ञान में मामला आया है, उनके निर्देश पर प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है। दरोगा ने अपने बयान में कहा कि 27 सितंबर को जानकारी मिली कि पुलिस अधीक्षक के नाम और फोटो का इस्तेमाल करते हुए ठगों द्वारा फेसबुक और व्हाट्सएप से पैसे की मांग की जा रही है। जब जांच की गई तो सच्चाई सामने आई। फेसबुक पर एसपी के नाम फेक अकाउंट पकड़ा गया, साथ ही मोबाइल नंबर से व्हाट्सएप अकाउंट बनाकर पैसे की मांग की गई। अब तक की जांच में 20,000 रुपये ठगी करने का मामला सामने आया है। एसपी ने अपने आधिकारिक फेसबुक अकाउंट पर भी पोस्ट कर जानकारी साझा की है। उन्होंने कहा कि कोई भी व्यक्ति किसी भी अनजान व्यक्ति को ट्रांजैक्शन से संबंधित जानकारी ना दे, ओटीपी तो कभी नहीं दे। एसपी ने लोगों से अपील की कि वे किसी भी परिस्थिति में अपने बैंक खाते से संबंधित जानकारी किसी को नहीं दे और यदि किसी तरह की ठगी की जानकारी प्राप्त हो तो पुलिस को सूचना दे। आपको बता दें कि एसपी कांतेश कुमार मिश्र ने खुद अपने आधिकारिक फेसबुक अकाउंट पर इस पूरी घटना की जानकारी देते हुए वो लिंक भी शेयर किया है और कहा कि अगर इस व्हाट्सएप ग्रुप में आपसे कोई पैसे मांगता है तो आप पैसे नहीं ट्रांसफ़र करें। साथ ही उन्होंने कहा कि अगर कोई भी आपसे पैसे मांगता है तो इसका केस आप पुलिस के पास दर्ज कराएं। उन्होंने कहा है कि उनके नाम पर एक फेक फेसबुक अकाउंट भी बनाया गया है। इस पूरे मामले की जानकारी देते हुए उन्होंने फेसबुक पर ये पोस्ट शेयर किया है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। ऐसी ही और खबरों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।